हेलो प्रेंड कैसे हो आप सबी तुलसी की सूखी लखड़ी का दिया जलाने से क्या होता है जानिये हैं आपे तुलसी एक ऐसा पौदा है जो धर्मिक और बैग्यान रूप से बहुत महत पूर है हिंदु धरम को मानने वाले तुलसी के पौदे में जल चड़ा कर ही दिन की सुरूरात करते हैं हैं तक सुबह साम तुलसी के पौदे में दिया जलाने का भी नियम है ऐसी मानता है कि इससे लक्षिमी जी प्रिसन होती हैं और घर में सुख सांती बनी रहती है आज हम आपको तुलसी की लकड़ी से दीपक जलाने के कितने लाब हैं उसके बारे में बताने बाले हैं आये जानते हैं तुलसी की लकड़ी से दीपक जलाने का नियम तुलसी की सुखी हुई लकड़ीों से दीपक जलाने से घर की नकारातमक उर्जा दूर होती है इससे सकारात्मक्ता आती है जीवन में तुल्सी की सूखी लकडी का दीपक घर से बुरी नजर को दूर रखता है इससे लक्च में आपके घर की रक्षा करती है इससे धन की कमी नहीं होती है इस दीपक को घर में जलाने से रोगों से मुक्ती मिलती है आप भगवान विश्णों के आगे तुलसी की लकड़ी का दीपक जलाएं इससे परवर में का स्वास्त अच्छा होता है यह दीपक बहवाएक जीवन मजबूत बनाता है आप तुलसी के पौदे की लकड़ी से दिया जलाओगे तो रिस्ता मजबूत होगा इससे गरे और बास्तु दोस्त दूर हो सकता है कैसे जलाएं दिया आप तुलसी की साथ सूखी लकड़ीों को जमा कर लीजिए फिर उस पर तेल में भीगी हुई बाती लपेट लीजिए और भगवान विश्णों के आगे जला दीजिए तो फ्रेंड ये जानकारी आपको कैसी लगी अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को जादा से जादा लोग हम शेयर कर दें चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें धन्याबाद